हेलो गाईज आप सभी का बाला की रसोई यूटुब चैनल पर स्वागत है आज की रेस्पी है चपन्टिंडे और प्याज की सबजी बनाना तो आईए स्टार्ट करते हैं चपन्टिंडे और प्याज की सबजी चपन्टिंडे बनाने के लिए यह हमने 500 ग्राम चपन्टिंडे लिए हैं और यह हमने इनको काट लिया है और छील लिया है एक टिंडे को हमने बचाया है और इसे हम छील लेंगे यह बिल्कुल असानी से छील के तियार हो जाता है और इन्हें हमने काटके अच्छे से धो लि और ये देखो, कितने आसानी से कटके तेयार हो जाते हैं ये, और ये मैंने 4-5 लसन की कलिया ली हैं, इसको भी बारी कट कर लिया हैं पांच मैंने प्याज लिये हैं, इनको मैंने लंबे टुकडों में कट कर लिया है, तीन से चार हरी मिर्च लिये हैं, इनको भी मैंने लंबाई में कट कर लिया है, ये हमने लाल मिर्ची पॉडर ली है आदा चम्मच, आदा चम्मच हमने हल्दी पॉडर, आदा चम्मच हमने मैं इसमें ऑईल डालूंगी ऑईल को मैं गरम होने दूंगी ऑईल हमारा गरम हो चुका है अब मैं इसमें चथाई जीरा डाल दूंगी जीरा हमारा चटक चुका है अब मैं इसमें लख्सुम की यह तलिया डाल दूंगी हमारा भून चुका है अब मैं इसमें ये प्याल डालूंगी और दिल्कुली की सिंपल करीपे से मैं ये चपन दिंदे की सब्जी प्यार करूंगी हमारे प्याज हलके से भून चुके हैं प्याज को हम ज्यादा नहीं भूनेंगे अब मैं इसके अंदर ये मसाले डाल दूंगी और इसे मिक्स कर लोंगी और साथ ही मैं इसमें ये चपन दिंदे राल दूंगी और इसे खिर से मिक्स करूंगी ये हमारे प्याज कर दूंगी और इसे मिक्स कर दूंगी अब नहीं से स्लो गैस पे दस से पंदरा मिक्स कर लेती हूं तो आईए चेक करते हैं और ये हमारी सब्जी ने ओल छोड़ना शुरू कर दिया है और टिंडे हम देख लेते हैं चपन टिंडे और ये पकर चुके हैं देखो कितने असानी से टूप चुके हैं इसे मैं मिक्स करूंगे फिर से अब मैं इसमें ये हरी मिर्च लंडी लंडी कटी हुई और साथ ही मैं खूब सारा इसमें हरा अधनिया डाल दूंगी और इसे मिक्स करूंगे फिर से और गैस के फिलेम को में थाई कर दूंगी अब मैं इसके अंदर चुपाई चमच गरा मसाला डाल दूंगी और इसे मिक्स कर लूंगे गरा मसाले को और फबजी हुमारी बन कर सब्जी को में प्यार हो चुकी है गैस को मैं बन कर दूंगी और सब्जी को मैं एक बाउल में सब्ज़ करूंगी यह हमारे चपन्टिंडे और प्याज की सबजी बनकर तियार हो चुकी है अगर हमारी वीडियो आपको अच्छी लगी तो लाइक करें शेयर करें और सिस्क्राइब करना ना भूलें